Hello everyone and welcome to our channel PhysioSaurus. आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे knee complex के बारे में। ओके, तो knee complex को मैं जो भी इसमें बता रहा हूँ वो सारा मोस्ट ऑफ द थिंग्स तो आपका सिंथिया नॉर्किन से ही उठाया गया है। मोस्ट ऑफ द क्या, मैं अभी तक तो जो भी पढ़ा रहा हूँ वो सारा नॉर्किन से ही उठा करके मैं डाला हूँ। ओके, तो आप उसी को पढ़िए, मैं भी उसी को प्रेफर करता हूँ। हालांकि बुक थोड़ा डिफिकल्ट है समझने में, तो इसीलिए मैं ये वीडियो बनाता हूँ। तो अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिए। तो चलिए, knee complex को पढ़ने से पहले एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है, वो है आपका नॉर्मल बोन का anatomy. ओके, तो जब तक आपका anatomy क्लियर नहीं होगा, biomechanics तो आप भूल ही जाइए कि समझ में आएगा। और knee complex खास करके थोड़ा डिफिकल्ट इसलिए भी हो जाता है क्योंकि इसका anatomy थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स हो जाता है। ठीक है, तो हम लोग आज के इस वीडियो में पूरा उसका anatomy अच्छे से देखेंगे और anatomy को भी हम लोग उतना ही देखेंगे जितना हम लोगों को biomechanics में काम आएगा। उससे ज़्यादा अगर नहीं देखेंगे क्योंकि हम लोग anatomy डिस्कस कर नहीं रहे, हम लोग इन फ्यूचर भी knee complex को ही डिस्कस करेंगे। तो हम anatomy का उतना ही पार्ट उठा करके चलेंगे जितना हमारा काम में वो आए। अब जैसे कि anatomy में तो ये भी आता है कि उसका नर्व सप्लाई, ब्लड सप्लाई क्या है, तो उसको हम लोग बिल्कुल ही इग्नोर कर देंगे। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। So knee complex support the body weight during static erect posture. जब आप खड़े होते हैं तो बॉडी वेट का सपोर्ट कहाँ पे पड़ता है? नी पे पड़ता है। Also in knee complex there are two articulation, मतलब दो तरह का जॉइंट होगा, and that are enclosed in one single capsule. एक ही कैप्सूल में दो तरह का जॉइंट होगा। कौन कौन सा दो जॉइंट होगा? Tibiofemoral joint और patello femoral joint. एक और जॉइंट होता है सुपीरियर टिबियोफिबुलर जॉइंट। ये आपका सेम उसी तरह से है जिस तरह से अपर लिम्ब में अगर देखा जाए तो क्या है, सुपीरियर रेडियोअल्नर जॉइंट। ओके, लेकिन superior tibiofibular joint is not studied under knee complex because it is not within the capsule. क्या मतलब हुआ इसका? जो सुपीरियर टिबियोफिबुलर जॉइंट होता है वो कैप्सूल के बाहर होता है, कैप्सूल के अंदर नहीं होता, इसीलिए that is functionally not studied under the knee complex and it is related to the ankle complex. अब थोड़ा हम लोग anatomy के बारे में भी बात कर लिया जाए और एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग ले लिया जाए biomechanics के हवाले से। सबसे पहला बात, आ, हम लोग सबसे पहले डिस्कस कर रहे हैं Tibiofemoral joint structure. अब हम लोग जो भी पढ़ेंगे वो Tibiofemoral joint के बारे में सबसे पहले पढ़ेंगे, उसके बाद हम लोग पहुंचेंगे patello femoral joint में। Okay, so first we will study about the tibiofemoral joint. So it is a double condyloid joint. Double condyle इसलिए, कॉन्डाइलॉइड इसलिए क्योंकि दो तरह का कॉन्डाइलॉइड होता है, मीडियल और lateral. Okay, so it is double condyloid joint because of medial condyle and lateral condyle, and they both articulate in the tibiofemoral joint.
Degree of freedom in this joint is 3 because flexion and extension occurs in sagittal plane and coronal axis through the epicondyle of the distal femur. Okay, condyle कहाँ पे होता है? डिस्टल फीमर का पार्ट है वो। ओके, फीमर का जो डाउन, डाउन वाला जो पार्ट होता है वहाँ पे आपका कॉन्डाइल होता है। सो फ्लेक्शन और extension occurs in the sagittal plane, which in, in short it is known as SP, okay, and, uh, in the coronal axis through the condyles of the distal femur. Medial and the lateral rotation, which is also known as internal or external rotation, that occurs in the transverse plane TP and longitudinal axis through the lateral side of the medial tibial condyle. Okay, तो कौन सा, अ, कॉन्डाइल? टिबियल कॉन्डाइल का मीडियल वाला part. And abduction adduction occurs in the frontal plane around the AP axis. अब ना हम लोग बोन्स के बारे में डिस्कस कर रहे हैं, उसका anatomy देख रहे हैं। तो Tibiofemoral joint में दो बोन आर्टिकुलेट करता है, फीमर और टीबिया। एक एक करके दोनों को देख लेते हैं। फीमर जो है वो हमारा प्रॉक्सिमल पार्ट है, ओके, और जो टीबिया है वो हमारा डिस्टल पार्ट है जॉइंट का। और फीमर का जो आर्टिकुलेटिंग सरफेस होता है वो क्या होता है? Lateral and the medial condyle of the femur. Okay, now let's talk about the anatomy. So the medial condyle is usually, not usually, medial condyle is larger and have larger radius of curvature. तो जो फीमर का जो मीडियल कॉन्डाइल होता है इन कंपैरिजन वो लार्जर होता है किससे? लेटरल कॉन्डाइल से। Also due to the medial obliquity of the shaft of femur, femoral condyle do not lie immediately below the femoral head but slightly medial to it. Now let's understand it. क्या होता है कि, अ, पहला पॉइंट तो ये हुआ कि मीडियल कॉन्डाइल लार्ज होता है, बड़ा होगा। दूसरा पॉइंट ये है कि शाफ्ट जो होता है ना वो ऑब्लिकली प्लेस्ड होता है। शाफ्ट किसका? फीमर का। सो फीमर का शाफ्ट जो होता है वो ऑब्लिकली प्लेस्ड होता है, जैसा कि आपको इस डायग्राम में दिख रहा होगा। अगर ये सीधा होता तो ये कुछ इस तरह से गया हुआ रहता बोन, लेकिन क्या है ये ऑब्लिक प्लेस्ड है ना, ठीक है। तो ये, आ, जो शाफ्ट होता है वो मीडियल की तरफ वो ऑब्लिक होता है, जिसके कारण जो फीमोरल कॉन्डाइल होता है ना वो हेड के, जैसे हेड ये टॉप वाला पार्ट हो गया, इसका मैं कलर चेंज कर देता हूँ, ये हेड जो है ये टॉप वाला पार्ट हो गया, ओके। तो हेड के नीचे आना चाहिए था यहाँ पे फीम, अ, कॉन्डाइल को, हेड के ठीक नीचे आना, यहाँ, यहाँ पे आना चाहिए था कॉन्डाइल को, दोनों कॉन्डाइल को यहीं पे होना चाहिए था, लेकिन क्या है थोड़ा सा ये मीडियल साइड है, ओके।
ये मीडियल साइड है। कौन मीडियल साइड है? कॉन्डाइल जो है वो मीडियल साइड है। क्यों मीडियल साइड है? क्योंकि जो आपका शाफ्ट है वो हल्का ऑब्लिक है मीडियल की तरफ। So this is what it means कि due to medial obliquity of the shaft of femur, femoral condyle do not lie immediately below the femoral head but slightly medial to it. Also, lateral femoral condyle is shifted anteriorly in relation with the medial femoral condyle. तो जो लेटरल फीमोरल कॉन्डाइल होता है वो हल्का एंटीरियरली शिफ्टेड होता है। तो ये था हमारा फीमर का anatomy. Now there is one more line, lateral condyle lies more directly in line with the shaft than medial condyle. क्या मतलब हुआ इसका? ये मतलब हुआ कि जो लेटरल कॉन्डाइल होता है वो हेड के कंपैरिजन में, अब जैसे कि ये डायग्राम आप देखिए, मैं छोटा इसलिए कर रहा हूं ताकि ये डायग्राम एक में आ जाए, ठीक है। ये हेड है आपका यहाँ पे, ओके, और ये लेटरल वाला, ये हो गया आपका लेटरल कॉन्डाइल और ये हो गया आपका medial condyle. Now as you can see here in this diagram, lateral condyle lies just under the head of the femur, okay, and the medial condyle lies slightly medial to the head of femur. So this is what it means कि lateral condyle, condyle lies more directly in line with the shaft than medial condyle. जो शाफ्ट का एक लाइनिंग है, ठीक है, उसी लाइन के साथ-साथ लेटरल कॉन्डाइल है, ठीक है, और जो मीडियल कॉन्डाइल है वो हल्का थोड़ा अंदर की तरफ है, towards the middle line of the body, okay. So irres-, अब नेक्स्ट लाइन की अगर हम लोग बात करें कि irrespective of angulation of femoral shaft, since medial condyle extends further distally, distal end of femur remains horizontal. क्या मतलब हुआ? अब देखिए, मीडियल कॉन्डाइल जो होता है वो और ज़्यादा लंबा होता है नीचे की तरफ, लेटरल कॉन्डाइल से थोड़ा ज़्यादा लंबा होता है, जिसके कारण अब क्या है, अब इस डायग्राम को ऐसे करके समझिए, इस डायग्राम को देखिएगा, इसको इग्नोर कर दीजिए अभी, ठीक है, ये स्टार जिसमें बना है इसको इग्नोर करना है, यही डायग्राम को भी देखना है, और, अ, अभी जो मैं बोल रहा हूँ उसको समझिए। ये अगर मान लीजिए ये फीमर ऐसे होता, ऑब्लिक नहीं होता, सीधा होता, तो कॉन्डाइल कुछ इस तरह से होता, ठीक है, कॉन्डाइल कुछ इस तरह से होता, तो क्या होता, दोनों एक लेवल में होता, ऑलराइट। बट यहाँ पे क्या है, ऑब्लिक है, ऑब्लिक मतलब कुछ इस तरह से। अब ये डायग्राम देखिए, जो ये डायग्राम है, तो ऑब्लिक है लेकिन ये हॉरिजॉन्टल भी है, ठीक है। अगर आप लाइनिंग ऐसे करके ड्रॉ करेंगे तो देखिए दोनों का लेवल एक जैसा है। तो दोनों का लेवल एक जैसा होने के लिए जो मीडियल कॉन्डाइल होता है उसका जो लेंथ है वो ज़्यादा होता है। So this is why irrespective of the angulation of femoral shaft, femoral shaft के एंगुलेशन के बावजूद भी चूंकि मीडियल कॉन्डाइल फर्दर डिस्टली वो, अ, बढ़ा हुआ होता है, इस कारण से जो डिस्टल एंड होता है फीमर का वो हॉरिजॉन्टल होता है, यानी कि एक लाइन में होता है। मैं वापस से एक बात को रिपीट कर रहा हूं, अगर फीमर का शाफ्ट सीधा सीधा हो जाता तो क्या होता, मीडियल कॉन्डाइल और लेटरल कॉन्डाइल दोनों एक ही साइज का होता, तब जाकर के ये हॉरिजॉन्टल एक लाइन में कहलाता। लेकिन चूंकि कैसा है शाफ्ट, ऑब्लिक है, हल्का ऑब्लिक है, हल्का एंगुलेशन में है, जिसके कारण मीडियल को थोड़ा लंबा होना पड़ता है, मीडियल वाला थोड़ा लंबा है, और लंबा होने के कारण क्या है कि ये हॉरिजॉन्टल एक लाइन में आ जाता है दोनों कॉन्डाइल। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। In sagittal plane condyles have convex shape with small radius of curvature posteriorly. Sagittal plane वैसे प्लेन को कहते हैं जो आपके बॉडी को राइट और लेफ्ट में बांट सके। जैसे कि ये वाला जो डायग्राम है ये मीडियल कॉन्डाइल है और ये वाला जो डायग्राम है ये लेटरल कॉन्डाइल है। तो अगर मैं बीचों बीच काटूं और इन लोगों को राइट और लेफ्ट में अगर मैं बांटना चाहूं तो उस प्लेन को हम लोग क्या कह देंगे, सजाइटल प्लेन कह देंगे, जिसका डायग्राम मैंने यहाँ पे बनाया हुआ है। ओके, तो अगर आप सजाइटल प्लेन में देखेंगे, यानी इस प्लेन में अगर आप देखेंगे, ये सेकंड वाला डायग्राम को अब आपको देखना है, तो कॉन्डाइल्स हैव अ कॉन्वेक्स शेप। अब आप देखिए कॉन्डाइल्स का शेप कैसा है, ये कॉन्वेक्स है, ठीक है, कॉन्वेक्स है, दोनों तरफ कॉन्वेक्स है, but there is small radius of curvature in the posterior direction. ये है उसका पोस्टीरियर डायरेक्शन, ठीक है। तो, आ, ये तो था आपका सजाइटल प्लेन में। तो सजाइटल प्लेन में कॉन्डाइल्स जो होते हैं वो कॉन्वेक्स शेप के होते हैं और उसका जो रेडियस ऑफ कर्वेचर जो होता है वो छोटा होता है पोस्टीरियर साइड में। लेकिन फ्रंटल प्लेन में क्या होता है कि कन्वेक्सिटी बहुत कम होता है। Okay, so you need to remember this two things in different plane, in sagittal plane and frontal plane. Also, tibial articular surface of lateral condyle is shorter than tibial articulate, uh, articular surface with the medial condyle. What does it mean? तो बेसिकली, uh, फीमर का दो कॉन्डाइल होता है, lateral condyle and medial condyle. Lateral condyle के साथ जो टीबिया का आर्टिकुलर सरफेस होगा वो शॉर्टर होता है किसके कंपैरिजन में, जो मीडियल कॉन्डाइल है उसके साथ जो टीबिया का आर्टिकुलर सरफेस है वो जो अटैच कर रहा है उसके कंपैरिजन में। So tibial articular surface of lateral condyle of the femur is shorter than Than tibial articular surface with medial condyle. Now, condyles are separated inferiorly by intercondylar notch but joined anteriorly by femoral sulcus, patellar groove or patellar surface that engages patella during early flexion. What does it mean? So basically condyle कैसे सेपरेट होते हैं? तो इन्फीरियरली यानी कि नीचे की तरफ वो सेपरेटेड होते हैं इंटरकॉन्डाइलर नॉच के कारण, मतलब कि वहाँ पे एक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है इंटरकॉन्डाइलर नॉच जो, जो कि दोनों को सेपरेट करता है, मीडियल कॉन्डाइल और लेटरल कॉन्डाइल को। लेकिन एंटीरियरली अगर आप बात करेंगे तो दोनों कॉन्डाइल्स कैसे अटैच्ड होते हैं? फीमोरल सल्कस के कारण अटैच होते हैं, पटेलर ग्रूव के कारण अटैच होते हैं। और ये दोनों, अ, जो, अ, फीमोरल सल्कस है और जो पटेलर ग्रूव है, ये क्या करता है? ये, अ, बेसिकली इंगेज करता है पटेला को, यानी कि ये पटेला के साथ इसका, अ, अटैचमेंट होता है और ये हेल्प करता है, यानी कि ये वर्क करता है ड्यूरिंग अर्ली फ्लेक्शन। तो ये इंगेज कब होता है? इंगेज मतलब कि वो सरफेस जो है आपका पटेला के साथ कांटेक्ट में कब आता है? During early flexion. तो ये था हमारा फीमर बोन के बारे में। अब सिमिलरली हम लोग टीबिया के बारे में भी पढ़ लें। तो टीबिया का anatomy देखते हैं। आर्टिकुलर सरफेस क्या होगा? Tibial condyle. Okay, medial tibial plateau is longer in anteroposterior direction. तो एंटेरोपोस्टीरियर डायरेक्शन में अगर आप देखेंगे, एंटेरो, एंटेरोपोस्टीरियर कहने का क्या मतलब हुआ? आगे से पीछे की ओर। तो जो मीडियल टीबियल प्लेटू है वो लॉन्गर होता है in anteroposterior direction than the lateral tibial plateau. Also lateral tibial plateau has thicker articular cartilage. अब यहाँ पे दो पॉइंट आ गया। लॉन्गर कौन होता है? Medial tibial plateau. Thicker articular cartilage किसका होता है? Lateral tibial plateau. Okay, now the condyles are separated by the intercondylar tubercle. जहां पे वहां अभी फीमर में हम लोगों ने पढ़ा था वहां पे नॉच होता है, यहाँ पे क्या होता है? ट्यूबरकल होता है। Tibial plateau slopes posteriorly 7 to 10 degrees which helps in flexing tibiofemoral joint. इसका क्या मतलब है, इसको हम लोग detail में पढ़ेंगे, ठीक है। तो इस पॉइंट को भी थोड़ा याद रखते हैं, इसको डायग्राम से एक बार देखेंगे हम लोग, अभी जस्ट देखेंगे। तो ये है हमारा डायग्राम, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख रहे हैं, आ, ये जो है आपका, ये जो लंबा वाला जो ये पोर्शन है, ये क्या है आपका? अब आप खुद सोचिए ये क्या होगा, मीडियल प्लेटू होगा या टी, आ, ये आपका लेटरल प्लेटू होगा। तो ये होगा मीडियल प्लेटू। क्यों? क्योंकि मीडियल प्लेटू जो था वो लॉन्गर है एंटेरोपोस्टीरियर डायरेक्शन में, तो ये होगा मीडियल टीबियल प्लेटू। अब मीडियल टीबियल प्लेटू किसके साथ आर्टिकुलेटेड होगा? मीडियल फीमोरल कॉन्डाइल के साथ आर्टिकुलेटेड होगा। और यहाँ पे अभी हम लोगों ने जस्ट एक पॉइंट और क्या देखा था, कहाँ गया, हाँ, tibial articular surface of, uh, lateral condyle is shorter and tibial articular surface, uh, with medial condyle is longer. क्यों लॉन्गर? अब यहाँ पे देख रहे हैं आप कि क्यों लॉन्गर होता है, क्योंकि आपका मीडियल प्लेटू ही लॉन्गर है। ओके, तो जिसके कारण जो आपका, अ, सरफेस है वो भी इसमें लॉन्गर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, डायग्राम को और देख लेते हैं। ये तो हुआ, अ, मीडियल टिबियल प्लेटू, ठीक इसके इस तरफ हो गया लेटरल टिबियल प्लेटू, और लेटरल टिबियल प्लेटू किसके साथ आर्टिकुलेटेड होगा? लेटरल फीमोरल कॉन्डाइल के साथ आर्टिकुलेटेड होगा, और इन दोनों के बीच में क्या है? इंटरकॉन्डाइलर फोसा। ठीक है, ये रहा हमारा फीमोरल सल्कस, ठीक है, ये हमारा रहा लेटरल पटेलर सरफेस, ये दो आर्टिकुलेशन इसका है। आगे बढ़ते हैं, अभी हम लोगों ने जस्ट एक पॉइंट देखा था यहाँ पे कि टिबियल प्लेटू स्लोप्स पोस्टीरियरली, ओके, तो पीछे की तरफ हल्का स्लोपिंग होता है, कितना डिग्री? 7 टू 10 डिग्री। यहाँ पे डायग्राम में आप देखिए क्या है, एक लाइन में नहीं है, ये लाइन है, ये तो सीधा लाइन है, ठीक है, ये एक लाइन में नहीं है बल्कि पोस्टीरियरली पीछे की तरफ, ये पोस्टीरियर डायरेक्शन हो गया, ये एंटीरियर डायरेक्शन हो गया, ठीक है। तो पीछे की तरफ क्या है, स्लोपिंग में है हल्का, कितना degree? 7 to 10 degrees as you can see here. यही था इस लाइन का मतलब। अब यहाँ पे आपका खत्म होता है टीबिया का anatomy. अब यहाँ पे हम लोगों ने बेसिक पोर्शन तो कंप्लीट कवर अप कर लिया। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग डील करेंगे टीबियो फीमोरल अलाइनमेंट, यानी कि टीबिया और फीमोरा, फीम, फीमर बोन का अलाइनमेंट और वेट बियरिंग फोर्सेस के बारे में। ये भी टॉपिक आपका सिंथन ऑर्किन में दिया हुआ है, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इसी को डील करेंगे। अ, इस वीडियो को हम लोग यहीं पे एंड करते हैं। Thank you so much for watching this video.